नमस्कार मित्रों, आप सभी लोगों का UDAAN THE FLY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। हम सुरेश धर दुबे आप लोगों के साथ GEOGRAPHY सब्जेक्ट पर डिस्कशन कर रहे हैं। इसके पहले हम लोगों ने दो टॉपिक को कंप्लीट किया है, इंडियन ड्रेनेज सिस्टम और जो भारत की पर्वतीय संरचनाएं हैं। हमारा तीसरा टॉपिक वर्तमान में चल रहा है। इसके अंतर्गत हमने geological history of the earth तथा geological history of the India को हमने तीन पार्टों में कंप्लीट किया है। आज उसी सेक्शन को हम आगे बढ़ाते हुए जो मिनरल्स हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि खनिज संसाधन का संबंध प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जो चट्टानें होती हैं उसी से संबंधित होता है, और चट्टानों का किस कालक्रम में विकास हुआ है और इनका वितरण क्या है उस पर आप लोगों ने विस्तृत अध्ययन कर लिया है पिछले तीन पार्टों में। तो आज उसी से संबंधित जो प्रमुख मिनरल्स हैं उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। लेकिन डायरेक्ट मिनरल्स के लोकेशन को आइडेंटिफाई करने से पहले हम लोग एक सामान्य परिचय पहले ले लेते हैं मिनरल्स के बारे में कि मिनरल्स कितने प्रकार के होते हैं, मिनरल्स सामान्यतया कितने रूपों में पाए जाते हैं, तो उन्हीं सब पर पहले हम लोग सामान्य परिचय लेते हैं, फिर एक एक मिनरल्स को करके हम लोग क्रमबद्ध तरीके से विथ मानचित्र पढ़ेंगे, क्योंकि ये पूरा सेक्शन अभी मेरा मैपिंग का ही चल रहा है और ऐसे पूरा इंडियन GEOGRAPHY जिसे हम कहते हैं यह कंप्लीट मैपिंग पर ही आधारित होता है। इसमें हम लोग मैपिंग का सहारा ज़्यादा लेते हैं। और मैपिंग के लिए सबसे अच्छा आपके लिए कौन सी पुस्तक है? Oxford student atlas English version, इसे आप लीजिए। हिंदी वाले को ज़्यादा आप अवॉइड करने का प्रयास करिए क्योंकि इंग्लिश में चीज़ें आपको ठीक ढंग से मिल जाएंगी। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से प्रमुख खनिज संसाधन हैं जिसे हमें पढ़ना है। हाँ, यदि वीडियो के दौरान किसी प्रकार का एडवर्टीजमेंट आता है तो प्लीज़ उसे आप पूरा देखें, उसको स्किप ना करें। और यदि चैनल अच्छा लग रहा है तो इसको सब्सक्राइब भी करें, प्रमोट भी करें, और अगर किसी प्रकार का आपको कमेंटमेंट करना है तो आप उस पर कमेंटमेंट भी कर सकते हैं, उस पर उचित जो भी राय होगी दी जाएगी। तो ठीक है, आइए आज हम लोग आगे बढ़ते अपने क्लास में। और सबसे पहला यही है कि मिनरल रिसोर्स क्या है। मिनरल रिसोर्स यानी जो खनिज संसाधन है उसी के बारे में यहाँ पर हम लोग जानकारी हासिल करते हैं कि जो खनिज संसाधन होते हैं। देखो, शुरू के कुछ पॉइंट आपको बिंदुवार मिलेंगे क्योंकि यहाँ से प्रश्न डायरेक्टली आ जाते हैं।
पूछ लिया जाता है कि खनिज संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, मतलब कहाँ कहाँ से पाए जाते हैं। तो कुछ खनिज संसाधन स्थलीय भाग से पाए जाते हैं और ज़्यादातर खनिज संसाधन समुद्री भाग से पाए जाते हैं। तो उसी के बारे में लिखा गया है कि खनिज संसाधनों का जो भंडार है स्थलीय भाग के साथ साथ समुद्री क्षेत्र में भी संचित होते हैं। लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि ज़्यादातर पूरे अर्थ की अगर बात करें, पूरे अर्थ पे जो खनिज संसाधन के भंडार हैं सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाएंगे, तो ध्यान रखिएगा समुद्री संसाधन सबसे ज़्यादा होते हैं, स्थलीय संसाधन तुलनात्मक रूप से कम पाए जाएंगे। तो ठीक है, ये पहला बिंदु हो गया। दूसरा लिख रहा है तो चूंकि यहाँ पर समुद्री संसाधन ज़्यादा महत्वपूर्ण है स्थलीय संसाधन की तुलना में, इसलिए समुद्री संसाधन के बंटवारे को लेकर के कि कहाँ तक का संसाधन किसका होगा, इसमें किसी भी प्रकार का विवाद उत्पन्न ना हो, उसके लिए एक लॉ बनाया गया है जिसका नाम पूरा है अनक्लाज। क्या नाम है? अनक्लाज। और इसी को कहते हैं United Nation Convention on the Law of Sea, यानी सागर का कानून। किसने बनाया है? यूनाइटेड नेशन ने। और जितने भी यूनाइटेड नेशन के सदस्य राष्ट्र हैं वे इसी कानून के तहत या इसी कानून के दायरे में रह करके समुद्री संसाधनों का दोहन करेंगे। और एक कानून कब बनाया गया था? 1982 में, यानी 1982 में बनाया गया था। इसके तहत कुछ व्यवस्था की गई है कि समुद्र के कितने क्षेत्र को हम लोग किस किस नाम से जानेंगे और कहाँ तक के समुद्री संसाधनों का हम लोग दोहन कर सकते हैं, उसी के बारे में पहले हम लोग जानकारी हासिल कर लेते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे लिखा गया है कि इसके तहत जो 200 नॉटिकल माइल होता है तटरेखा से, कहाँ से? तटरेखा से, कोस्ट लाइन से। ध्यान रखिएगा, कोस्ट लाइन और कोस्ट में अंतर होता है। अभी हम लोग आगे सीखेंगे कि कोस्ट लाइन और कोस्ट में क्या अंतर होता है। जैसे एक बात कहें कि अगर मान लेते हैं हम यहाँ पे छोटा सा एक इमेज बना दें कि जैसे मान लेते हैं भारत का ये मानचित्र है, तो देख रहे हैं ये सीधा नहीं है, थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा है। क्या थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा है? तो इसको क्या करना है, इसको एक सीधी रेखा में ऐसे मिलाते चले जाओ। तो जो सीधी रेखा होती है, यह सीधी रेखा क्या होती है, यही आपकी तटरेखा होती है। जबकि तट कटा फटा होता है। तट कैसा होता है? कटा फटा होता है। और जबकि तट रेखा क्या होती है? सीधी होती है, जो तट से थोड़ा दूर होती है। तो यह कहा है 200 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र कहां से? तटरेखा से जो होता है वहां तक पर उस देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र होता है। उस पर्टिकुलर, जैसे भारत है तो भारत की कोस्ट लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र पर भारत का क्या है? अनन्य आर्थिक क्षेत्र है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, यानी EEZ, exclusive economic zone, जहां तक के समुद्री संसाधनों का दोहन भारत कर सकता है। इसी प्रकार सभी देशों देशों का एक अनन्य आर्थिक क्षेत्र होता है, लेकिन वहां पर भी कई प्रकार के कंफ्यूजन बीच में क्रिएट होते हैं कि मान लेते हैं दो देश है जिनके बीच का भाग 200 नॉटिकल माइल नहीं है, जैसे बांग्लादेश भारत, म्यांमार भारत, है ना, या हम फिर कह सकते हैं श्रीलंका भारत, पाकिस्तान भारत। तो इन सब में देखेंगे ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है। तो जब दो देश के बीच की सीमा 200 नॉटिकल माइल से कम होती है तो उसके लिए भी यूनाइटेड नेशन का जो समुद्र का कानून है उसमें प्रावधान किया गया कि कैसे इसका बंटवारा किया जाएगा। तो हम लोग अभी उतने डिटेल में नहीं जाएंगे, उसको हम लोग अलग से सीखेंगे जब सीखना होगा। तो अभी बस इतना समझते हैं कि किसी भी देश के कोस्ट लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र उस देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहलाता है, जहां तक के समुद्री संसाधनों का वह देश दोहन कर सकता है। तो ठीक है, यह हम क्यों जानना चाह रहे हैं? क्योंकि समुद्री, क्योंकि जो संसाधन होते हैं, खनिज संसाधन, यह स्थल के साथ साथ समुद्र में भी पाए जाते हैं, इसलिए समुद्र का यह कानून आपको जानना आवश्यक था। लेकिन यह जो समुद्र का कानून है इसमें और भी दो तीन पॉइंट हैं, उसको भी जान लेना आवश्यक है। इसमें सबसे पहला होता है एक 12 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र, एक 24 नॉटिकल माइल का क्षेत्र और एक होता है 200 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र। तो देख लेते हैं उसके बारे में थोड़ा सा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो बात कर रहा है कि जो बेस लाइन है, बेस लाइन यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर जो हमारा कोस्ट लाइन है, तट नहीं, तट से दूर जो कोस्ट लाइन है, उस कोस्ट लाइन से 12 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र को, किस माइल तक के क्षेत्र को? 12 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र को हम लोग कहते हैं टेरिटोरियल सी। क्या कहते हैं? टेरिटोरियल सी। और उसके अंदर वाले जल को, जैसे मान लेते हैं कोस्ट हमारा यहां पर है, सपोज that क्या है, कोस्ट हमारा यहां पर है, लेकिन कोस्ट लाइन यहां पर है। क्यों? क्योंकि इधर का क्षेत्र बहुत कटा फटा है, इसलिए वहां से हम एग्जैक्ट मेजरिंग नहीं करते हैं, हम लोग कहां से करते हैं? कोस्ट लाइन से। तो ये जो यहाँ का जल है, इस जल को हम कहते हैं आंतरिक जल। क्या कहते हैं? आंतरिक जल। तो इसके बाद हमारी जो बेस लाइन है या जो कोस्टल लाइन है, वहां से 12 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र को क्या कहते हैं? टेरिटोरियल सी कहते हैं। ठीक है। और इसी कोस्ट लाइन से अगर 24 तक पहुंच जाते हैं, कहां तक पहुंच जाते हैं? 24, या हम कहें 12 से 24 तक का क्षेत्र, 12 से 24 तक का जो क्षेत्र होता है उसको हम कहते हैं कॉन्टिग्यूअस जोन।
ये दूसरा क्षेत्र होता है। और अगर हम 200 नॉटिकल माइल तक चले जाएं, कहां तक चले जाएं? 200 नॉटिकल माइल तक, तो उसको हम लोग कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। यह कानून किसका है? यूनाइटेड नेशन का है। समुद्र से संबंधित यह क्या है? एक कानून है और इस कानून का पालन सभी सदस्य राष्ट्रों को करना अनिवार्य होता है। ठीक है, और इसी से संबंधित एक दूसरा भी इमेज है, आप चाहे तो इसको भी देख सकते हैं। यहाँ पर उसी के बारे में लिखा गया है कि शुरू ये 12 किलोमीटर है, 12 किलोमीटर को ही कहते हैं टेरिटोरियल, उसके बाद कहते हैं कॉन्टिग्यूअस जोन होता है, और उसके बाद कौन सा होता है? उसके बाद हम कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और इसके बाद के जो क्षेत्र होते हैं उसको कहते हैं ओपन सी। क्या कहते हैं? ओपन सी, यानी खुला सागर, यानी उस पर किसी एक देश का कानून नहीं लागू होता है, उस पर सभी देशों का क्या होता है? बराबर का अधिकार होता है जो उस सागर से संबंधित होते हैं। ठीक है, और थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं और इससे संबंधित अब हम देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहला वही था कि जो सबसे पहला पॉइंट है उसमें क्या है? आंतरिक जल। आंतरिक जल क्या होता है? कोस्ट तथा कोस्ट लाइन के बीच के क्षेत्र को ही हम लोग क्या कहते हैं? आंतरिक जल। क्या कहते हैं? आंतरिक जल, या इसी को कहते हैं इंटरनल वाटर। फिर जब कोस्ट लाइन से 12 नॉटिकल माइल तक हम जाते हैं तो उसका नाम होता है टेरिटोरियल वाटर। क्या कहते हैं? टेरिटोरियल वाटर, यानी इसे को कहते हैं क्षेत्रीय जल। तो वैसे आप इंग्लिश में नाम याद रखें, क्योंकि किसी भी एग्जाम में अगर इंग्लिश वाले प्रश्न को आप समझने का प्रयास करेंगे तो वहाँ पे किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं होता है। लेकिन हिंदी में इसी टेरिटोरियल को किस किस लैंग्वेज में उसको लोग ट्रांसलेट करेंगे आप समझ नहीं पाएंगे। इसका हिंदी में कई मीनिंग हो सकता है, लेकिन इंग्लिश में एक ही मीनिंग हो। जब भी लिखेगा तो टेरिटोरियल ही लिखेगा, लेकिन हिंदी में कुछ भी लिख सकता है, तो हिंदी में कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन टेरिटोरियल इंग्लिश में टेरिटोरियल ही लिखेगा। इसलिए ज़्यादातर GEOGRAPHY के जो टर्म हैं, कॉन्सेप्ट आप हिंदी में समझिए, कोई इसमें समस्या नहीं है, लेकिन जो टर्म है उसका एटलीस्ट आपको जो भी प्रोनाउंसिएशन है या जो भी उसके इंग्लिश के हैं टर्म, उन टर्मों को आप समझने का प्रयास करिएगा, वहाँ पे कंफ्यूजन कम होगा। और हिंदी में कंफ्यूजन की तो भरमार है। क्यों? क्योंकि जो भूगोल लिखे गए हैं ज़्यादातर या वेस्टर्न कंट्री के द्वारा लिखे गए हैं, तो ये उनके लैंग्वेज हैं। हम लोग या फिर और लोग उसको कॉपी करते हैं, तो जब कॉपी करते हैं तो कई टर्म आ जाते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, पहला है इंटरनल वाटर यानी आंतरिक जल, दूसरा है टेरिटोरियल वाटर क्षेत्रीय जल। और दूसरी समस्या ये भी होती है, कभी-कभी इसी टेरिटोरियल को हिंदी में भी टेरिटोरियल ही लिख देगा, केवल लिपि क्या रहेगी, आपकी देवनागरी हो जाएगी। तो ऐसा कंफ्यूजन आएगा, इसलिए इंग्लिश वाले टर्म जानना जरूरी है, हिंदी वाला ना जानेंगे एक बार तो चल जाएगा। तीसरा है कॉन्टिगुअस जोन, और ये जो जोन होता है हमने कहा 24 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र को हम लोग कहते हैं, और जिसको हिंदी में कहते हैं निकटवर्ती क्षेत्र। क्या कहते हैं? निकटवर्ती क्षेत्र। और जो सबसे लास्ट वाला है यानी चौथा पार्ट है, इसी को हम कहते हैं अनन्य आर्थिक क्षेत्र यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जिसका विस्तार 200 नॉटिकल माइल तक होता है। तो जो समुद्री संसाधन होते हैं उस समुद्री संसाधन का उस पर्टिकुलर देश दोहन कर सकता है, कहां तक का? 200 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र का, यानी भारत। और यहां पर जो लाइन मानी जाती है जिसको हम लोग कोस्ट लाइन कहते हैं, ऐसा नहीं कि जो मेन लैंड है उसी को हम लोग वहां से अपनी टेरिटोरियल नापते हैं, ऐसा नहीं है। इसका बेसिक जो कॉन्सेप्ट होता है, अगर मान लेते हैं भारत है तो भारत के दो छोटे छोटे द्वीप हैं, द्वीप समूह भी हैं जिसमें अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है। तो भारत के मेन लैंड से 200 नॉटिकल माइल तक तो है ही है, उसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन जो भारत का नेचुरल द्वीप है वहां का भी एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन डेवलप होगा, यानी वहां से भी 200 नॉटिकल माइल मेजर किया जाएगा, वो भी भारत का पार्ट होगा। हाँ, लेकिन ध्यान रखना है कैसा आइलैंड होना चाहिए, नेचुरल, आर्टिफिशियल नहीं। अगर प्रकृति प्रदत्त आपके पास कोई आइलैंड है तो उस आइलैंड से भी 200 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र पर आपका अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहलाता है, जहां तक के समुद्री संसाधन का आप दोहन कर सकते हैं। यानी अंडमान निकोबार के भी पेरीफेरी में 200 नॉटिकल माइल, लक्षद्वीप के भी पेरीफेरी में 200 नॉटिकल माइल, साथ में पूरे भारत के पेरीफेरी में 200 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र पर भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र है। और यहाँ तक के समुद्री संसाधनों का भारत बिना किसी रोक टोक के दोहन कर सकता है। लेकिन जब दो देशों की इंटरनेशनल सीमा जल में अगर विवाद पैदा करेगी तो वहां पर उसका 50-50 बंटवारा हो जाता है। ठीक है, 50-50 का मतलब अब जैसे भारत श्रीलंका है, मान लेते हैं दोनों के बीच की दूरी अगर 200 नॉटिकल माइल के दायरे में ही आ गई, तो अगर 200 वो क्लेम करेगा तो पूरा उसका हो गया, भारत करेगा तो पूरा भारत का हो गया, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, 200 का आधा उसके पास, आधा भारत के पास। तो ऐसा बंटवारा कर दिया जाता है अगर दो देश कहीं पर इस प्रकार से आमने सामने आ जाते हैं तो, अन्यथा 200 नॉटिकल माइल तक का उसका क्षेत्र कहलाता है। अब इसी के तहत जब हम भारत के खनिज संसाधनों का अध्ययन करते हैं तो खनिज संसाधन बेसिकली हो गए दो प्रकार के। एक तो हो गया जो धरातल पर पाए जाते हैं और दूसरा हो गया जो समुद्री सतह पर पाए जाते हैं।
जो समुद्र का नितल है वहाँ पर भी बहुत सारे खनिज संसाधन हैं। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा खनिज संसाधन पाए जाते हैं पूरे पृथ्वी पर, वो कहाँ पर हैं? समुद्री संसाधन है। वह किसी भी रूप में हो सकता है, तो उसी का है। अब इसी के तहत हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा अध्ययन करते हैं कि जो हमारा देश है इसके अधिकांश खनिज, हमारा ही देश नहीं, हम कहेंगे पूरे पृथ्वी का जो खनिज संसाधन है उसका अधिकांश भाग कहाँ से मिलता है? ज़्यादातर समुद्री संसाधन के रूप में मिलता है। और यहाँ पर बात कर रहा है जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। किसके भंडार हैं? पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। इसका ज़्यादातर जो भंडार है ये कहाँ पर पाया जाता है? अपतटीय क्षेत्र में, यानी इसको हम कहते हैं ऑफ शोर। तो हम लोग देखेंगे ऑन शोर किसे कहते हैं, ऑफ शोर किसे कहते हैं, बैक शोर किसे कहते हैं। ये सारे पॉइंट हम लोग अलग से सीखेंगे जब समुद्र विज्ञान पढ़ेंगे तो। लेकिन अभी ये ध्यान रखिएगा कि जब आप समुद्र की तरफ आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले आप वहाँ देखेंगे बैक शोर आ जाता है, फिर ऑन शोर आ जाता है। यानी इसके पहले वाले पार्ट में अगर हम दिखाना चाहें आपको यहाँ पर, तो जिसे मान लेते हैं ये आपका स्थल खंड है। क्या है ये? स्थल खंड है। तो यहाँ पे सबसे पहले इधर आ जाता है बैक शोर, फिर यहाँ पर आ जाएगा ऑन शोर, मतलब जहाँ पर ज्वार भाटा आते रहते हैं हमेशा लगातार। और यहाँ पर क्या होता है? ऑफ शोर, इसके आगे ऑफ शोर मिलता है। तो ये हो गया बैक शोर, ये हो गया ऑन शोर और ये हो गया ऑफ शोर। तो ठीक है, इसको हम लोग समुद्र विज्ञान में सीखेंगे, अभी नहीं, लेकिन फिर भी ये संक्षेप में है कि तट के एकदम पास होता है बैक शोर, और तट से थोड़ा सा जैसे आगे बढ़ते हैं जहां पर ज्वार भाटा आते रहते हैं, समुद्री लहरें आती रहती हैं, उसको कहते हैं ऑन शोर। और जो क्षेत्र समुद्री लहरों से परे होता है, यानी वह कभी क्षेत्र जल से मुक्त नहीं होता है, उसको हम लोग कहते हैं ऑफ शोर, यानी जलमग्न हमेशा रहता है ऑफ शोर वाला एरिया। और यहाँ पर जल आता ही नहीं है, यहीं पर जल रहता है जो ऑन शोर है। तो ठीक है, यानी जो ज़्यादातर समुद्री संसाधन जिसमें खास करके प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम होते हैं, इनका भंडार कहाँ पाया जाता है? जितने भी ऑफ शोर वाले एरिया हैं वहाँ पर पाया जाता है। तो ऑफ शोर का मतलब ये समुद्र के नितल मर नितल में इनका स्टोर होता है। तो ठीक है, अगर नितल में स्टोर होता है तो समुद्री कानून जानना जरूरी है। और कहाँ तक कानून अलाउ करता है? 200 नॉटिकल माइल तक के क्षेत्र को उस देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र घोषित करता है। और इसी कानून के तहत ही जो मुंबई हाई है या भारत के टेरिटरी में आता है, जबकि उसकी डिस्टेंस आप देखेंगे मेन कोस्ट से काफ़ी ज़्यादा अंदर आती है, लेकिन फिर भी यह भारत के टेरिटरी में आता है क्योंकि 200 नॉटिकल माइल के अंदर है। फिर अगला पॉइंट यहाँ पे कह रहा है कि जो खनिज संसाधन है इससे संबंधित कुछ कानूनी प्रावधान भी किए गए हैं हमारे संविधान में। तो कौन-कौन से इससे संबंधित कानूनी प्रावधान हैं उसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी हम लोग ले लेते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि आप केवल भूगोल पढ़ रहे हैं तो भूगोल के अलावा आप कुछ भी नहीं देखेंगे। अरे जो उससे मिलता जुलता है, जिसका सहयोग भूगोल में लिया जाता है, उसको भी आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि प्रश्न कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में पूछा जाता है। अब कहेंगे समुद्र कानून हम नहीं पढ़ेंगे, तो नहीं पढ़ोगे तो समुद्री संसाधन का वितरण कैसे जानोगे? तो समुद्री संसाधन का वितरण पढ़ना है तो समुद्री कानून जानना पड़ेगा। उसी प्रकार यदि आपको खनिज संसाधन का वितरण देखना है या इनका खनन कौन करेगा, इस पर किसका अधिकार होगा, ये सारे कानून कहाँ बताए गए? संविधान में बताए गए हैं। तो इसलिए संविधान की जानकारी भी आपको रखना अनिवार्य है। और उसमें पहला पॉइंट कह रहा है कि खनिजों पर राज्य सरकारों का अधिकार होता है। जो खनिज संसाधन होते हैं इस पे किसका अधिकार होता है? राज्य सरकारों का अधिकार होता है। खनन कानूनों का क्रियान्वयन राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है। यहाँ पर थोड़ा सा ये गलत है, इसको सही कर लीजिएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा? क्रियान्वयन। क्या हो जाएगा? क्रियान्वयन राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है और उसी राज्य के द्वारा इस पर क्या किया जाता है? क्रियान्वयन किया जाता है। फिर अगला पॉइंट कह रहा है, लेकिन केंद्र सरकार जो है खान और खनिज अधिनियम 1957 के अंतर्गत बनाए गए कानून के जरिए अपतटीय क्षेत्रों में खनिजों के उत्पादन को नियमित करता है। सीधा सीधा जानिए, जो भारत की मेनलैंड है या फिर कोई द्वीप है, यदि वह किसी राज्य की सीमा में आता है तो वहां पर पाए गए किसी भी खनिज संसाधन पर जो कानून बनाया जाएगा या उसका किस प्रकार से दोहन किया जाएगा, यह उस राज्य की जिम्मेदारी है। लेकिन ऐसा कोई भी खनिज संसाधन जो किसी राज्य के दायरे से परे है, और वो क्षेत्र कौन सा है? समुद्र का है, क्योंकि वह किसी राज्य के दायरे में नहीं आता बल्कि वो भारत सरकार के दायरे में आता है, तो उस पर जो भी कानून बनाए जाएंगे या उससे संबंधित जो खनन की नीतियां बनाई जाएंगी वह केंद्र सरकार के द्वारा बनाई जाएगी। जबकि मेनलैंड में जो किसी राज्य के परिधि में आता है उस पर कानून कौन बनाता है? राज्य सरकार बनाता है। ऐसी व्यवस्था हमारे संविधान के द्वारा की गई है। लेकिन केंद्र के द्वारा कब की गई थी? 1957 के द्वारा इस पर प्रावधान बनाया गया है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं और क्या बिंदु दिया गया है। तो आगे जब आप देखेंगे राष्ट्रीय खनिज नीति 1993 के द्वारा भारतीय खनिज उद्योग को घरेलू एवं विदेशी निवेश हेतु खोला गया है। इसका मतलब कि जो खनिज संसाधन से संबंधित कार्य करने वाली कंपनियां हैं या जो उद्योग घराने हैं, इन उद्योग घरानों में भारतीय तो है ही हैं, साथ में जो विदेशी उद्योग हैं वो भी इसमें कार्य कर सकते हैं। और एक कब व्यवस्था की गई है? 1993 में। जाहिर सी बात है, जब एलपीजी लागू हुआ, यानी प्राइवेटाइज किया गया है, वहाँ पे लिबरलाइज किया गया है, ग्लोबलाइज किया गया है हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था को, उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण, तो उसी के तहत इसमें भी वह व्यवस्था लागू कर दी गई। यानी यहाँ पर भारतीय निवेशकों के साथ साथ भारतीय उद्योग धंधों के साथ साथ जो विदेशी सेक्टर हैं वो भी इसमें एंट्री करेंगे और वो भी इस क्षेत्र में क्या करेंगे, अपना जो योगदान है वह दे सकते हैं। ऐसी व्यवस्था कब की गई? 1993 में। तो आप याद कर सकते हैं कि इक्यानवे में आपका एलपीजी लागू हुआ और उसी के बाद से इसको भी क्या कर दिया गया है, लागू कर दिया गया है। तो ठीक है, यानी विदेशी भी जो भी इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर आएंगे और इसमें कार्य कर सकते हैं। अगला पॉइंट दिया है कि वर्तमान मूल्य पर कुल सकल मूल्यवर्धन, यानी जिसका नाम है जीवीए, ग्रास वैल्यू एडेड, सब इकोनॉमी में आप सीखेंगे। फिर भी इसका मतलब ये नहीं कि इकोनॉमी का एक भी टर्म आपके लिए सुनना या कहना या बोलना या याद करना गुनाह है। याद तो करना ही पड़ेगा, नहीं याद करेंगे तो समस्या आपके सामने आएगी, क्योंकि कोई भी एग्जाम या कोई भी सब्जेक्ट आइसोलेट में डेवलप नहीं होता है, उसके पेरीफेरी में बहुत सारे सब्जेक्ट आते रहते हैं, इसलिए उनके टर्म को समझना, जानना और उससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण आंकड़े हैं आपको याद भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर उसी की बात कर रहा है कि वर्तमान मूल्य पर जो कुल सकल मूल्यवर्धन है 2018-19 में, कब की बात कर रहा है? 2018-19, यानी लेटेस्ट आंकड़ा है। 2018-19 में खनन व उत्खनन, यानी जो माइनिंग और क्वेरिंग है, इसमें योगदान कितना है? 2.4%। यानी भारत का जो सकल घरेलू उत्पाद है एक प्रकार से, उसमें कितना योगदान है खनन का या इस माइनिंग से संबंधित जो सेक्टर हैं, 2.4% है। तो आप इस आंकड़े को याद कर लेना है। और ये आंकड़ा कब का है? यानी इंडियन मिनरल्स का रिपोर्ट है और ये है 2018-19 की। उसके अनुसार ये बताया गया है कि कितना है टोटल योगदान, 2.4% है। तो इस आंकड़े को आप याद रखिएगा। फिर आगे कह रहा है दो और ये बुक है इंडियन मिनरल ईयर बुक, ये है, और इस बुक का जो ईयर है कब का है? 2017। इसी के अनुसार ये बताया जा रहा है कि 2016 और 17 में, कब? 2016 और 17 में कुल कितने खनिज थे? 95। ये आंकड़ा दिया गया। कब का है इंडियन मिनरल ईयर बुक? 2017 की है और इसमें आंकड़ा कब का है? 2016 से 17 का, जिसमें कितना बताया गया है? टोटल खनिज कितने हैं? 95। लेकिन इन 95 में कुछ विभाजन है और विभाजन क्या उसको देख लीजिएगा। इसमें से चार खनिज संसाधन, कितने खनिज संसाधन? चार खनिज संसाधन जिनका टोटल योगदान कितना है? 67%। कितना योगदान है? 67%। किस दृष्टिकोण से? खनिज उत्पादन मूल्य के दृष्टिकोण से। जो खनिज का मूल्य है, यानी टोटल खनिज मान लेते हैं 100 रुपए का है। कितने का है? 100 रुपए का है। तो उसमें से 67 रुपए का योगदान किसका है? याद रखिएगा, जो, जो ईंधन खनिज है, ईंधन खनिज का मतलब जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, गैस है, ये सब होते हैं ईंधन खनिज। तो इनका योगदान है 67%। लेकिन इसके अंतर्गत कितने खनिज आते हैं? चार आते हैं। ठीक है, उसी प्रकार दिया है कि 10, 95 में से कितने? 10 जो खनिज संसाधन है। ऐसा नहीं कहिएगा कि टोटल खनिज संसाधन केवल 95 है, ऐसा नहीं कहा जा रहा है। खनिज संसाधनों की लिस्ट तो बहुत लंबी चौड़ी है। यह सिर्फ ये कहा जा रहा है कि जो कुछ प्रमुख खनिज संसाधन हैं जिनकी संख्या हम पंचानवे मान रहे हैं, इसमें से चार खनिज संसाधन ईंधन वाले हैं जिनका टोटल खनिज उत्पादन में योगदान 67% है। और इस पंचानवे में से जो 10 खनिज संसाधन हैं ये कैसे हैं? यह धात्विक हैं। कौन से हैं? धात्विक हैं, जिनका कुल खनिज उत्पादन मूल्य में योगदान कितना है? 12% है। यानी खनिज कम लेकिन योगदान ज्यादा। सबसे ज्यादा किसका है? ईंधन खनिज का। और तीसरा दिया है 23 जो खनिज संसाधन हैं ये किस प्रकार के हैं? आधात्विक हैं। कैसे हैं? आधात्विक। 10 कैसे हैं? धात्विक। 4 कैसे हैं? ईंधन। और अधात्विक वाले का जो योगदान है खनिज मूल्य में कितना है? 2% है। कितना है? 2% है। तो इस परसेंट को भी आप याद रखते रहिएगा और कितने हैं इसको भी याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में तो कुछ भी पूछ सकता है। अभी जरूरी नहीं हर एग्जाम में पूछेगा, जैसा आपका लेवल उस हिसाब से आप आइडेंटिफाई करके पढ़िए। ऐसा नहीं कि हर एग्जाम के दृष्टिकोण से अलग-अलग है। आप इसको अपनी आवश्यकता अनुसार मॉडिफाई करिए कि आपको किस एग्जाम की तैयारी करना है। वनडे देना है तो आप उस हिसाब से देख लीजिए, या फिर आपको टीजीटी, पीजीटी या यूजीसी देना है तो आप उस हिसाब से करिए, सिविल देना है तो उस हिसाब से देखिए, या आप अपना लेवल तय करेंगे कि आपको किस लेवल का एग्जाम देना है। और यह जो आंकड़े हैं हर एग्जाम में काम आएंगे।
क्योंकि कोई भी एग्जाम का अब लेवल तय कर पाना बड़ा मुश्किल हो गया है कि किसका लेवल कौन सा है, यह वनडे का है कि सिविल का है, ऐसे ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो ठीक है, फिर यहाँ पे कह रहा है लगभग 55 जो खनिज संसाधन हैं ये कैसे हैं, लघु हैं। लघु मतलब ये स्मॉल स्केल के हैं और इनका टोटल जो योगदान है पूरे खनिज उत्पादन में कितना है, 19% है। कितना है, 19% है। और तीन खनिज किससे संबंधित है, नाभिकीय हैं। कैसे हैं, नाभिक से संबंधित है, यानी जो परमाणु ऊर्जा से संबंधित है उसमें तीन खनिज संसाधन आते हैं, यानी टोटल 95। ठीक है, अब थोड़ा हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इससे संबंधित कि खनिज उत्पादन के संदर्भ में सर्वाधिक योगदान किसका है। तो यहाँ से हम सोच रहे हैं कि जो इंडियन मिनरल्स ईयर बुक है 2017 की पूरी रिपोर्ट, इस रिपोर्ट को और साथ में इससे संबंधित जो और भी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं उसको हम लोग एक अलग से पार्ट में कवर करें, क्योंकि ज़्यादा एक ही साथ लोड लेना भी ठीक नहीं है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको हम लोग कई पार्ट में देखेंगे, तो इसके आगे का जो भी सेक्शन होगा हम लोग उसको एक अलग से पार्ट में देखेंगे। तो ठीक है, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।